FEW MINUTES DR AJAY में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों आज का ये एपिसोड एक स्पेशल एपिसोड है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हिंदुस्तान के एक महान अभिनेता irfan khan का आज 29 अप्रैल 2020 को देहांत हो गया। दोस्तों irfan khan का देहांत होना फिल्म जगत के लिए, नेशनल और इंटरनेशनल सिनेमा के लिए एक बहुत बड़ा लॉस है। दोस्तों आज मैं उस बीमारी के बारे में आपसे डिस्कस करना चाहूँगा जिस बीमारी की वजह से irfan khan की मौत हुई। वो कौन सी ऐसी खतरनाक बीमारी है जिसने irfan khan को हमसे छीन लिया। दोस्तों उस बीमारी के बारे में बताने से पहले सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा irfan khan के कुछ बारे में, उसको श्रद्धांजलि के रूप में। दोस्तों irfan khan की आज 29 तारीख को मौत हुई और दो दिन पहले उनकी माँ सईदा बेगम उन्हें छोड़ के चली गई। दोस्तों irfan khan अपनी माँ से बहुत ज़्यादा अटैच थे, बहुत प्यार करते थे अपनी माँ को। और एक बार उन्होंने जब उनकी बारे, उनकी माताजी के बारे में, अपनी मदर के बारे में उनसे पूछा गया तो उन्होंने महान शायर मुनव्वर राना का ये शेर इंटरव्यू में अपनी माँ के लिए, अपनी माँ के प्रेम में सुनाया। जब भी कश्ती मेरी सैलाब में आ जाती है, जब भी कश्ती मेरी सैलाब में आ जाती है, माँ दुआ करती हुई ख्वाब में आ जाती है। दोस्तों वो माँ जो ख्वाब में भी irfan khan के लिए दुआ करती थी, दो दिन पहले छोड़ के चली गई। और दोस्तों कुदरत का कहर देखिए, जो दुआ irfan khan को अभी तक बलाओं से बचा के रखी हुई थी वो दो दिन पहले गुजर गई। और आज 29 अप्रैल 2020 को फिल्म जगत का वो काला दिन है जिसने एक बेहतरीन अभिनेता irfan khan, एक शानदार व्यक्तित्व इरफा-, irfan khan, एक मानववादी युग पुरुष irfan khan को हमसे छीन लिया। दोस्तों आज की बीमारी का स्पेशल एपिसोड इस निष्ठुर बीमारी के लिए है जिसने irfan khan साहब को हमसे छीन लिया। अभी भी विश्वास नहीं होता कि irfan khan हमारे बीच नहीं है, परंतु दोस्तों चिकित्सा जगत के अंदर इतनी खतरनाक खतरनाक बीमारियां हैं कि वो हमारी ज़िंदगी को हमसे छीन लेती है। इसी प्रकार एक ऐसी बीमारी neuroendocrine tumour of colon, जिनको कि हम carcinoid tumour भी बोलते हैं, जिसका शिकार irfan khan हो गए थे और उस cancer की वजह से, जो कि आंतों का cancer था, उस cancer की वजह से irfan khan की आज मौत हो गई। स्वयं ट्विटर पर उन्होंने एक बार 16 मार्च 2018 को neuroendocrine tumour के बारे में बताया था। अधिकतर लोग ये समझते थे कि neuroendocrine tumour दिमाग का कोई ट्यूमर होता है। तब उन्होंने बताया था कि मुझे neuroendocrine tumour है, पर दिमाग की कोई बीमारी नहीं है, ये आंतों की बीमारी है। तो दोस्तों, ये भयंकर बीमारी कैसी है, किस तरह से ये व्यक्ति को मार देती है, क्या-क्या इसके लक्षण हैं और किस तरह से इसकी जांच की जानी चाहिए, वो सभी विस्तार से मैं आपके को बताऊंगा। लेकिन पहले श्रद्धांजलि के रूप में इस बेहतरीन अदाकार के कुछ कार्य के बारे में आपसे चंद मिनट मैं लेना चाहूँगा। दोस्तों, साहबजादे इरफान अली खान का जन्म जयपुर में 7 जनवरी 1967 को हुआ था और आज 29 अप्रैल 2020 को वो आज हमारे बीच से चले गए। दोस्तों, irfan khan ने हिंदी, ब्रिटिश और अमेरिकन फिल्म्स सभी में बहुत ही शानदार अभिनय किया और उस अपने अपने अनुभव के आधार पर अपने अभिनय से उन्होंने national film award, Asian film awards, Filmfare awards और 2011 में देश का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म श्री जीता था और पद्म श्री से उन्हें नवाजा गया था। दोस्तों, इस अभिनेता ने अपनी एक्टिंग की शुरुआत नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में शिक्षा ग्रहण की, जो नई दिल्ली में है, और वहाँ से निकलने के बाद फिर ये बॉलीवुड चले आए। बॉलीवुड में irfan khan की जो शानदार फिल्में हैं, वैसे तो बहुत फिल्मों में काम किया, लेकिन उनकी शानदार फिल्मों में है Maqbool, life in a metro जिसमें इन्हें फिल्म फेयर अवार्ड मिला, वॉरियर, रोग, हासिल, हासिल में इन्हें फिल्म फेयर अवार्ड मिला, लंच बॉक्स, पान सिंह तोमर, पान सिंह तोमर में नेशनल फिल्म अवार्ड भी मिला और फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला, हिंदी मीडियम जिसमें फिल्म फेयर अवार्ड मिला, और अभी इंग्लिश मीडियम जिसका वो प्रमोशन भी नहीं कर पाए, और इस फिल्म में जो है irfan khan का बेहतरीन और शानदार अभिनय जो है लोगों को देखने को मिलेगा। दोस्तों, irfan khan को जिस बीमारी की वजह से इस संसार को छोड़कर जाना पड़ा, आज हमारा FEW MINUTES DR AJAY का एपिसोड उसी बीमारी के बारे में है। दोस्तों, neuroendocrine tumour क्या है, और ये कैसे हो जाता है, इसके बारे में मैं आज आपसे आपकी ही भाषा में आपको समझाने का प्रयत्न करूँगा। दोस्तों, ये Neuroendocrine tumour, जिनको कि carcinoid tumour भी बोलते हैं, ये आंतों की और लंग्स में या छाती में विभिन्न जगह पर न्यूरोएंडोक्राइन सेल्स होती हैं, उनमें पैदा हो जाता है। दोस्तों, सेल्स क्या होती हैं? जिस तरह से एक मकान को ईंट के द्वारा बनाया जाता है और ईंट उसकी एक यूनिट होती है, उसी प्रकार हमारे शरीर के अंदर हर ऑर्गन के अंदर, हर हिस्से के अंदर सेल्स होती हैं, जो कि ईंट की तरह है। जैसे मकान के अंदर ईंट होती है, उसी प्रकार हमारे शरीर जो है विभिन्न प्रकार की सेल्स का बना होता है। तो दोस्तों, ये सेल्स अपने आप में एक यूनिट है और इकाई है और ये अपने आप में एक पूर्ण चीज़ है जो कि सांस भी लेती हैं और जिनमें न्यूट्रिशन का भी कार्य होता है, सब कुछ कार्य होता है। दोस्तों, आंतों की जो अंदर वाली सरफेस होती है, जो ल्यूमन की अंदर की सतह होती है, जिसे लाइनिंग बोलते हैं, उसमें न्यूरो एंडोक्राइन सेल्स होती हैं। और न्यूरो एंडोक्राइन्स क्या होती हैं? ये नर्व सेल्स भी होती हैं और ये हार्मोन सेल्स के भी इनमें लक्षण होते हैं। दोस्तों, ये वैसे ही नहीं होती, हर एक के शरीर में होती है। इनका फिर ये जो सेल्स हैं, इनका काम क्या है हमारे शरीर में? दोस्तों, हमारी आंतों के अंदर जो न्यूरो एंडोक्राइन सेल्स हैं वो दो कार्य करती हैं। आंतों के अंदर ये हार्मोन्स बनाती हैं और उन हार्मोन्स की वजह से हमारे जो पाचक रस हैं, डाइजेस्टिव जूसेस हैं, वो बनते हैं। दूसरा, ये आंतों की मांसपेशियों में मूवमेंट लाती हैं, जिससे हमारा भोजन ऊपर से नीचे की ओर, पेट से स्मॉल इंटेस्टाइन की ओर और स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन की ओर चलता है। तो दोस्तों, neuro endocrine cells normal cells हैं, जिनमें कि हार्मोन बनाने की शक्ति है, जो कि डाइजेस्टिव जूसेस सिक्रेट कराते हैं और हमारी आंतों को मूवमेंट कराती हैं। दोस्तों, अब ये जो न्यूरो एंडोक्राइन सेल्स हैं, इनमें कभी-कभी कैंसरस चेंजेस आ जाते हैं और वो कैंसरस चेंजेस के अंदर ये हमारे शरीर के अंदर जो हार्मोन्स का अमाउंट है वो ज़्यादा बढ़ाने लगती हैं। बहुत ज़्यादा हार्मोन्स का सिक्रेशन हो जाता है और ये इनका साइज़ भी बढ़ने लगता है। तो नॉर्मली अगर हल्का फुल्का ये जो हार्मोन सिक्रेट करती हैं तो ये जो एक्स्ट्रा हार्मोन है वो हमारे लीवर में जाता है और लीवर के एंजाइम्स उसको ख़त्म कर देते हैं, न्यूट्रलाइज कर देते हैं। लेकिन अगर ये सेल्स एक ट्यूमर का आकार ले लेती है और इसमें ट्यूमर ज़्यादा बन जाते हैं, ज़्यादा सेल्स बड़ी हो जाती हैं, तो उससे ज़्यादा हार्मोन्स हमारे सिक्रीट होने लगते हैं और फिर ये एक बहुत ज़्यादा हार्मोन सिक्रीट करने की वजह से एक कंडीशन पैदा कर देती हैं जिसको हम carcinoid syndrome बोलते हैं, जो कि ज़्यादा हार्मोन की वजह से पैदा होने लगती है। दोस्तों, नॉर्मली Neuroendocrine tumour या कार्सिनॉइड ट्यूमर बहुत स्लो ग्रोइंग ट्यूमर होते हैं, धीरे धीरे ग्रो करते हैं और बहुत रेयर किस्म के ट्यूमर होते हैं, बहुत ज़्यादा कॉमन नहीं है। अब दोस्तों, इनके लक्षण क्या हैं? जो अर्ली स्टेज होती है उसमें इस Neuroendocrine tumour में व्यक्ति को कोई भी लक्षण दिखाई नहीं देते, लेकिन आंतों के अंदर मैं विशेष तौर से जो आंतों में होने वाले Neuroendocrine tumour है उनका जिक्र करना चाहूँगा। आपको मैं ये बता देना चाहता हूँ कि irfan khan को Neuroendocrine tumour या कार्सिनॉइड ट्यूमर शरीर की लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर, कोलन के अंदर था। तो दोस्तों, ये आंतों के अंदर तीन चार जगह हो जाता है और जहाँ जहाँ ये होता है उसके अलग अलग लक्षण होते हैं, वो मैं आपको बारी बारी से बताना चाहूँगा। हमारी छोटी आंतों का जो पहला पार्ट होता है ड्यूडिनम, अगर Neuroendocrine tumour ड्यूडिनम के अंदर है तो उसमें रोगी को पेट दर्द, कब्ज, दस्त, उसके जो स्टूल है उसका कलर चेंज हो जाना, बार बार उल्टी जैसी शिकायत रहना, उल्टी आना और उल्टी हो भी जाना, और जॉन्डिस या पेट या छाती में जलन हो सकती है। दोस्तों, ऊपर की जो जो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन है उसका जो मिडिल और लास्ट पार्ट होता है जीजनम और इलियम, उसके अंदर अगर ये Neuroendocrine tumour है तो उसमें पेट दर्द, वेट लॉस, थकान, पेट का फूलना, दस्त और नोजिया और वोमिटिंग। दोस्तों, क्योंकि हमारे जीजनम और इलियम से हमारे जो जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं वो खून में एब्जॉर्ब होते हैं और अगर यहाँ पर ट्यूमर है तो उसकी वजह से जो हमारा भोजन है वो सही तरीके से हमारे ब्लड में नहीं पहुँच पाता, उसकी वजह से व्यक्ति का वजन गिरने लगता है। अब कोलन जो बड़ी आंत है, बड़ी आंत में जो ये Neuroendocrine tumour है उसमें पेट में दर्द और धीरे धीरे वजन कम होना पाए जाते हैं। कोलन के अंदर ही irfan khan को ट्यूमर था। और रेक्टम जो बिल्कुल लास्ट वाला पार्ट है जहाँ पे हमारा फीकल मैटर कलेक्ट होता है, अगर वहाँ पर Neuroendocrine tumour है तो दोस्तों उसमें स्टूल में ब्लड आना, लेट्रिन में ब्लड आना, रेक्टम के एरिया में लेट्रिन के रास्ते के अंदर से पेशेंट को लगेगा कि उसको दर्द हो रहा है और कब्ज का होना। दोस्तों, ये एक cancer है Neuroendocrine tumour.
इसके खतरे क्या हैं? दोस्तों, सबसे बड़ा खतरा है कि ये एक cancer है, दूसरे ऑर्गन्स में ये फैलने लगता है और सबसे ज़्यादा खतरनाक है कि ये लीवर में और अन्य ऑर्गन्स में फैल जाता है। जब ये आंतों में रहता है तो आसपास के आंतों के आसपास और लीवर में ये फैलने लगता है। दोस्तों, जब ये ट्यूमर लीवर में फैलने लगता है तो लीवर के फंक्शन सारे डिरेंज्ड होने लगते हैं और नॉर्मली जो Neuroendocrine tumour से अधिकतर निकलने वाले, ज़्यादा मात्रा में निकलने वाले हार्मोन्स हैं, जिनको कि लीवर एंजाइम न्यूट्रलाइज कर देते थे, अब लीवर के अंदर वो कैपेसिटी नहीं रहती है। और लीवर जो है, जो कार्सिनॉइड ट्यूमर के द्वारा जो हार्मोन सिक्रीट हो, होने वाले हैं, उनका अमाउंट जो बढ़ता था वो बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है, लीवर उसको ख़त्म नहीं कर पाता। इसलिए एक शरीर में कंडीशन पैदा हो जाती है जिसमें कि कार्सिनॉइड ट्यूमर या Neuroendocrine tumour द्वारा सिक्रीट करने वाले हार्मोन्स की संख्या बहुत ज़्यादा, अमाउंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इस कंडीशन को carcinoid syndrome बोलते हैं। दोस्तों, ये carcinoid syndrome neuroendocrine tumour की एक अच्छी कंडीशन, अच्छी स्टेज नहीं है। अगर किसी भी व्यक्ति को carcinoid syndrome पैदा हो गई है, इसका मतलब उसका कार्सिनॉइड ट्यूमर या neuroendocrine tumour एडवांस स्टेज में जाने लगा है। तो दोस्तों, जो कार्सिनॉइड ट्यूमर है, <clears throat> इसकी जो लक्षण हैं वो क्या हैं? वो बड़े हैरासिंग से लक्षण हैं। मरीज को बहुत ही बेचैनी और अजीब तरह की जो फीलिंग होती है वो कार्सिनॉइड ट्यूमर में होने लगती है, carcinoid syndrome में होने लगती है। इसमें पेशेंट को बार-बार लगता है कि उसका चेहरा लाल हो रहा है, बार-बार गर्म हो जाना है, पेट के अंदर दर्द रहना, पेट का फूलना या ब्लॉटिंग जिसे बोलते हैं, दस्त लगना और कभी-कभी वीजिंग या सांस लेने में परेशानी हो सकती है। दोस्तों, इस बीमारी के अगर ऐसे लक्षण अगर किसी के अंदर हैं तो उसे अपनी जांच करानी चाहिए। अब मैं बहुत जल्दी से इसमें क्या-क्या जांच हो सकती है वो आपको बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले तो किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाएं, क्वालिफाइड डॉक्टर को दिखाएं, जो कि एग्जामिनेशन करके आपको बता सकता है कि लंग्स और लीवर के अंदर बढ़ तो नहीं रहा है या पेट के अंदर कोई लंप पैदा तो नहीं हो रहा है। ब्लड के अंदर पूरी ब्लड बायोकेमिस्ट्री इसमें करानी होती है। दोस्तों, ट्यूमर के लिए ट्यूमर मार्कर टेस्ट होते हैं और ब्लड और यूरिन के अंदर इनको टेस्ट किया जाता है। जैसे को क्रोमोग्रेनिन ए एक ट्यूमर मार्कर है, अगर इसके हाई लेवल होते हैं तो क्रोमोग्रेनिन ए के अगर हाई लेवल होते हैं तो इसका मतलब कि कार्सिनॉइड ट्यूमर है। 24 घंटे के अंदर urine test, 24 hour urine test, इसके अंदर हम फाइव एच आई ए ए का टेस्ट करते हैं और सीरोटोनिन हार्मोन का टेस्ट करते हैं। अगर सीरोटोनिन हार्मोन 24 आवर यूरिन टेस्ट में ज़्यादा आता है, इसका मतलब पेशेंट को carcinoid syndrome है। पांचवा टेस्ट है M I B G scan. M I B G एक रेडियो एक्टिव डाई है जिसको कि वेन के अंदर इंजेक्ट किया जाता है और ये कार्सिनॉइड ट्यूमर के अंदर जब जाती है तो कार्सिनॉइड ट्यूमर इसको ज़्यादा अपने अंदर खींच लेते हैं और उसको फिर मशीनों के द्वारा डिटेक्ट कर लिया जाता है। छठी जांच है सीटी स्कैन कंप्यूटराइज टोमोग्राफी, जिसमें कि डाई इंजेक्ट किया जाता है और डाई इंजेक्ट करने से फिर स्कैन किया जाता है जिससे कि ट्यूमर की पिक्चर आ जाती है। नेक्स्ट जांच है nuclear MRI, nuclear magnetic resonance imaging. इसमें इस मशीन के अंदर मैग्नेट, रेडियो वेव और कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हुए हम ट्यूमर की पिक्चर लेते हैं। ये भी यूज़फुल जांच है। अब आठवीं जांच है PET scan, positron emission tomography. इसके अंदर रेडियो एक्टिव शुगर को इंजेक्ट किया जाता है शरीर के अंदर और क्योंकि इस शुगर को जो कार्सिनॉइड ट्यूमर सेल्स हैं, क्योंकि वो मेटाबॉलिकली बहुत एक्टिव होती हैं, तो रेडियो एक्टिव शुगर को वो अपने अंदर ज़्यादा खींच लेती हैं। तो इसलिए जब हम पिक्चर लेते हैं तो ट्यूमर के अंदर वो रेडियो एक्टिव शुगर की शेडो ज़्यादा आती है। इससे हमें पता चल जाता है कि इसके अंदर कार्सिनॉइड ट्यूमर है। इसके अलावा अपर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल एंडोस्कोपी, जिसमें एंडोस्कोप डाल के देखते हैं और बायोप्सी भी ली जा सकती है। कोलोनोस्कोपी, जो, जो बिल्कुल लेटरिन के साइड से एंडोस्कोप डाल के रेक्टम और कोलोन की जांच की जाती है, डायरेक्ट विजुअलाइज कर लिया जाता है कार्सिनॉइड ट्यूमर को और वहाँ से उसकी एक पीस लेकर बायोप्सी भी की जाती है। एक बहुत इंटरेस्टिंग जांच की जाती है कैप्सूल एंडोस्कोपी। इसमें क्या होता है दोस्तों, एक कैप्सूल जो है पेशेंट को स्वेलो करने के लिए बोला जाता है और उस छोटे स्मॉल कैप्सूल के अंदर एक कैमरा होता है। वो कैमरा उसकी आंतों में जैसे जैसे नीचे जाता है तो वो सारी पिक्चर लेता है और वहीं आंतों से ही वो कैप्सूल के अंदर का कैमरा बाहर लगे हुए रिसीवर के अंदर अपने सिग्नल देता है और उससे इमेजिंग ली जाती है। और लास्ट है बायोप्सी। दोस्तों, इसके साथ साथ बहुत जल्दी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसमें प्रोग्नोसिस कैसी है। प्रोग्नोसिस का मतलब होता है चांसेस ऑफ रिकवरी। दोस्तों, ये बहुत खतरनाक ट्यूमर है। अगर ये कैंसरस तरीके से अलग-अलग ऑर्गन्स में बढ़ गया है या carcinoid syndrome हो गई है तो ये बहुत ही लास्ट स्टेज है और इसमें इस रोगी का बचाना मुश्किल हो जाता है। फिर भी इसकी जो प्रोग्नोसिस है पाँच छः फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, जैसे site of the tumour, tumour कहाँ है इंटेस्टाइन में, किस जगह है, उस पर डिपेंड करता है। साइज़ कितना है, कितना बड़ा है, उस पर डिपेंड करता है। मेटास्टेसिस, दूसरे अंगों में वो फैल गया है या नहीं फैल गया है। और नेक्स्ट है carcinoid syndrome, मरीज को carcinoid syndrome पैदा हुई है या नहीं पैदा हुई है।
सर्जरी के अंदर कार्सिनॉइड ट्यूमर को पूरी तरह से निकाल गया, निकाल दिया गया है, या वो कुछ पार्ट उसका भी शेष है, या पेशेंट अभी अभी न्यूली डायग्नोस हुआ है, या उसको ट्यूमर बार बार रिकर हो गया है। तो दोस्तों, आज का हमारा स्पेशल सेशन irfan khan की मौत के ऊपर उनको श्रद्धांजलि देने के लिए था और साथ साथ हमारे सभी लोगों को ये बताने के लिए था कि carcinoid syndrome या neuroendocrine tumour जो आंतों के अंदर पैदा होते हैं वो कितने खतरनाक हैं, क्या-क्या उनके लक्षण हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो कृपया मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। दोस्तों, और सभी को इसका लाभ हो तो कृपया अपने मित्रों में और परिवार में इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। Thank you.